नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मेस्टाइटिस थनैला के बारे में। थनैला के बारे में जो जानकारी है, थनैला होने पर दूध खराब हो जाता है, थनों से सूजन आ जाता है। ये बहुत ही खतरनाक बीमारी होता है क्योंकि इससे किसान का बहुत सारा नुकसान होता है। थन खराब हो जाता है, दूध खराब हो जाता है, एक सप्ताह तक ठीक नहीं होता है। डॉक्टर आता है, एंटीबायोटिक देता है, बीमारी ठीक होते होते वो खिलाने का खर्च भी, दवाई का खर्च भी, वो सारा खर्च मिलाकर बहुत सारा नुकसान कर देता है। दूध उत्पादन में कमी आता है। आप जानते हैं थनैला अयन चार होते हैं, तीन में दूध आ रहा है, एक में नहीं आ रहा है, बंद हो गया है, वो लाइफ टाइम के लिए बंद ही रहता है। तो एक प्रकार का थनैला है। फिर इसमें क्या होता है कि संकर प्रजाति में ज़्यादा थनैला होता है, मतलब जो जानवर ज़्यादा दूध देती है उसे ही थनैला होता है। तीन से चार लीटर दूध देने वाली जानवर को थनैला का बीमारी कम होता है। लेकिन जो एच एफ है, जर्सी है, जो पन दस से पंद्रह लीटर, पंद्रह से बीस लीटर दूध देती है, उसको थनैला ज़्यादा होता है, उसमें ये बीमारी आती है। थनैला का प्रकार कम दूध प्रभा प्रभावित अयन या थन के आकार में बदलाव आना, गुप्त थनैला कोई लक्षण प्रकट नहीं होना, केवल दूध की मात्रा में कमी होना। स्टेज वन, पहला स्टेज का थनैला है, गुप्त थनैला बोलते हैं। प्रगट थनैला, दूध में मवाद आना, छिछड़े या खून आना, थन में सूजन या कड़ापन, गर्मी आना, स्टेज टू थनैला है। थनैला होने का कारण सूक्ष्म जीव पूरा न दुहना, खनिज मिश्रण की कमी, थनैला से रोकथाम, बाड़े की सफाई करें, दोहन से पहले और बाद में थन की सफाई करें, सात मिनट में पूरा दोहन समाप्त करें। दोहन के बाद घंटों तक पशु को बैठने ना दें। दो जानवरों के दोहन के बीच में पहले और बाद में हाथों का धुलाई करें। बीमारी वाले पशु को अलग बांधें। समय समय पर थनैला का जांच कराएं। मिनरल मिक्सचर पाउडर खिलाएं। थनैला का लक्षण काफ़ी नुकसानदायक, दूध उत्पादन में कमी, दूध अचानक कम या बंद हो जाना, हमेशा के लिए थन खराब हो जाना, संकर प्रजाति में ज़्यादा नुकसान होना। थनैला से सुरक्षा चक्र। पहला कदम, सफाई चमाचम। अपने डेयरी में फर्श को रखिए साफ और सारे गड्ढे को दीजिए ढाप। थनों के सफाई का रखें पूरा ख्याल। दूध निकालने से पहले डिटेल डिटॉल लिक्विड और तावल से रखें साफ, पहले और बाद। दूध निकालने में उन हार्मोन की वजह से दूध निकलता है, उन हार्मोन का असर थनों में सिर्फ सात मिनट तक रहता है और इस दौरान अगर पूरा दूध नहीं निकाला गया और थनों में दूध रह गया तो थनैला की बैक्टीरिया पनप सकता है। दूध निकालने के बाद एक घंटे तक मत दो बैक्टीरिया को पनपने का मौका। भैंस या गाय को खिलाओ चारा या बजाओ बीन, मगर उसे बैठने मत दो, क्योंकि अगर वो लेटेगी नादानी में तो बैक्टीरिया को मिलेगा मौका और आपका कमाई जाएगा पानी में। दूध निकालने के एक घंटे तक थन खुले रहते हैं। थन से दूध निकालने के बाद थन के कीटनाशक दवाई से धुलाई या सफाई पिचकारी लगाकर थनों को थनैला से बचाएं। थनैला का रख पहले कदम से ध्यान। पशुओं को खरीद कर लाने के बाद डॉक्टरों से थनैला से जांच कराओ और समय समय पर जांच कराकर थनैला से बचाओ। जिन पशुओं को हो जाए थनैला उसे रखो दूर अकेला। सबसे बाद में उसका दूध निकालो और सही इलाज से उसको बचा लो। खिलाओ अच्छा और संतुलित आहार, बाला चारा, मिनरल थनों के रक्षा के लिए ये है सबसे बड़ी उपाय। अगर दो दोगे संतुलित आहार मिनरल तो हर बीमारी पर होगा रोग प्रतिरोधक क्षमता का वार। देखा इसमें जानवरों ने कुछ नहीं किया, इसमें सब कुछ किसने किया है? किसान भाइयों ने सात मिनट में दोहन नहीं करते। दोहन से पहले थन को फिटकरी या नीम के पत्ते के गर्म पानी का घोल से धुलाई नहीं करते। दोहन।
खुला रहता है, उसके नस के छिद्र जो हैं वो खुले रहते हैं। हम लोग थोड़े स्वार्थी हैं, बाकेट भर गया, हम लोग लेकर निकल गए, पीछे जानवर का जो होना है वो होने दो। दोस्तों, जानवर नीचे बैठ गया, नीचे इतनी गंदगी है, गंदगी के ऊपर जानवर बैठ गया। आपने दूहने में सात मिनट से ज़्यादा ले लिया, थनों में दूध है, दूहते दूहते कुछ टाइम ऐसा आता है कि थन से गाय का दूध अपने आप ऊपर चढ़ा लिया, मतलब सात मिनट ख़त्म हो गया, दूध थन में ही रह गया। घंटों तक थन का भेन खुला रहेगा, गाय नीचे बैठेगा, गंदगी में वहाँ से वायरस दुनिया भर का अंदर प्रवेश कर जाएगा, फिर अपना काम चालू करेगा और गुप्त होगा प्रगट थनैला, फिर स्थिर हो जाएगा थनैला और फिर आपका परमानेंट, फिर इसका इलाज संभव नहीं होता है। मिनरल मिक्सचर पाउडर देना है ताकि आप लोगों ये सोचे कि जानवर जब गाभिन होता है, गाभिन होता है तब सात महीने तक आप दूध लेते हैं और आखिर के दो महीने में दूध निकालना बंद कर देते हैं। और वो दो महीने में हम जो खुराक पशु को देते हैं वो कम कर देते हैं, मिनरल मिक्सचर पाउडर भी बंद कर देते हैं। अगर थनैला को रोकना है तो मिनरल मिक्सचर पाउडर देते हैं तो अगले ब्यांत में लंगड़ापन, दूध में कमी, थनैला और बीमारियों को ज़्यादा होता है। रोकथाम पाँच प्रतिशत कॉपर सल्फेट तुतिया का घोल लेकर के खुर की ट्रिमिंग करना है। लंगड़ेपन की नियमित रूप से जांच करें। उचित फर्श, खुली जगह, संतुलित आहार, जानवरों को दो से तीन घंटा डेली घूमने दें। कंफर्ट कंफर्ट जोन में रहने दें। परंपरागत उपचार की विधियाँ थनैला का धीत कुमारी एलोवेरा, हल्दी, चूना, गुड़ या मीठा, कढ़ी पत्ता और नींबू। सामग्री धृत कुमारी एलोवेरा अढ़ाई सौ ग्राम लेना है, हल्दी पचास ग्राम गा, गांठ या पिसी हुई लेना है, चूना पंद्रह ग्राम और नींबू छः पीस लेना है।
बनाने का विधि, एलोवेरा अढ़ाई सौ ग्राम लेना है, हल्दी पचास ग्राम लेना है, चूना पंद्रह ग्राम लेना है। एलोवेरा को मिक्सी में पीस ले और उसे हल्दी चूना मिला ले और थनों में लग, थनों को अच्छे से धोकर एक मुट्ठी पेस्ट बना लें और 100 ml पानी में एक अच्छा घोल बना दो। पूरा पानी जैसा घोल होना चाहिए और लगा दो, पूरे थन में लगा दो। दिन में पाँच से छः बार लगाना चाहिए। आपका जानवर में थनैला प्रगट रूप का है तो थनैला ठीक हो जाएगा। परंपरागत उपचार विधियाँ, थनैला में दूध में पशुओं को खून आता है। कभी-कभी जानवर कभी-कभी जानवर के दूध में खून आता है, उसके लिए क्या करना है, एक मुट्ठी कढ़ी पत्ता लें और उसके अंदर गुड़ या मीठा डाल दें।
यह जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।
मीठा डालने के बाद मिक्स करें और मिश्रण खिला दो, खून अपने आप बंद हो जाएगा दूध से।
बहुत बहुत धन्यवाद। आगे वीडियो देखते रहें। धन्यवाद।
दोस्तों, थनैला को रोकने का जो ये विधि है, इसमें नींबू नींबू बहुत ही कारगर है। शुरुआती स्टेज से लेकर के एक एक नींबू आधा आधा काट कर छः दिनों तक सुबह और शाम गाय को खिला दें, वो थनैला को आगे बढ़ने से 80% रोक लेता है। इसलिए नींबू खिलाना नहीं भूलें। परंपरागत उपचार विधियाँ थनैला का जो है बहुत ही कारगर है। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.